आप सभी लोग का स्वागत है मेरे YouTube channel sarvesh Electrician में। इस video में मैं आप सभी लोग को बताने जा रहा हूँ कि अक्सर आप लोग गर्मियों में कूलर का प्रयोग करते हैं ताकि ठंडी हवा दे। अगर आपका कूलर अचानक चलते चलते जाम हो जाए तो उसे कैसे ठीक करें। ये मेरे पास कूलर मोटर है, यह चलते चलते अचानक जाम हो गया है और यह हल्का हल्का चल रहा है। ये देखिए दोस्तों, मैं हाथ से भी इसे घुमा रहा हूँ तो यह बहुत जाम है। तो इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें ताकि आप लोग को समझ में आ जाए कि इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं और आप लोग भी अपने घरों का मोटर, कूलर मोटर को ठीक कर सकते हैं। आइए दोस्तों, इस इस मोटर को हम आप लोग को चेक करके सबसे पहले दिखाते हैं। ये वायर है और ये वायर को हम इस सर्किट में खोस कर आप लोग को दिखा रहे हैं, यह जाम चल रहा है ताकि दिखा दे। आप लोग सोचेंगे कि यह जाम है या नहीं है। पहले खोलने से पहले इसे हम आप लोग को चेक कर कर दिखा रहे हैं। देखिए दोस्तों, आइए हम इसे आप लोग को दिखा रहे हैं इसमें खोस कर और ऑन कर कर। ये देखिए दोस्तों, हम इसे प्लग में वायर को खोस दिए और यह स्विच को ऑन किए। ये देखिए दोस्तों, यह पंखा बहुत धीरे धीरे घूम रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, हल्का हल्का हनहनाहट की आवाज़ भी आ रही है, हल्का हल्का। ये देखिए दोस्तों, बहुत धीरे धीरे आप लोग को, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, बहुत धीरे धीरे घूम रहा है और घूमते घूमते कभी तेज हो जा रहा है, कभी जाम हो जा रहा है। तो इसे हम कैसे ठीक करें। ये देखिए दोस्तों, अगर आप लोग इसे ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और हम आप लोग को ठीक कर कर दिखाएंगे और इसे कैसे ठीक किया जाए। तो सबसे पहले आप लोग इसे मोटर को खोल लीजिए और खोलकर हम आप लोग को बताते हैं। खोलने से पहले आप लोग चाहे काला पेन हो या काला स्केच हो, चाहे कुछ भी हो, मार्कर हो, तो उससे आप लोग एक जगह ट्रिक मार्क लगा लीजिए ताकि आप उसी, उसी पर इस पंखे को सेट कर सकते हैं, इधर उधर वह होगा नहीं। आप लोग को समझ में आ जाएगा कि हमें इसी लाइन पर मार्क लगाकर इस मोटर को सेट करना है बाद में। तो आइए दोस्तों, हम मार्क लगा लिए और इसे हम सेट कर कर आप, अरे सॉरी दोस्तों, इसे हम खोल रहे हैं और खोल कर आप लोग को दिखा रहे हैं और इसमें क्या-क्या जाम हो सकता है। तो आइए दोस्तों, हम इसे खोलते हैं। इस इस रिंच से हम खोल लिए। रिंच का नंबर है आठ और नौ दोस्तों, प्रयोग होगा इसमें, आप लोग को बता दे रहे हैं ताकि आप लोग भी आठ और नौ नंबर का रिंच प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों हम खोल कर आप लोग को दिखा। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, हम इसे चारों जो लगे थे यह स्क्रू चारों को हम खोल, सॉरी दोस्तों, यह नट जो चारों लगे थे इसे हम चारों को खोल लिए और मोटर को खोलकर आप लोग को दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, हम चारों इस जो लगा था नट इसे हम निकाल रहे हैं दोस्तों, और निकाल कर इसे इस तरह से हम कूलर मोटर को आसानी से खोल लेते हैं। और खोलते समय सावधानी रखिए ताकि यह कहीं वायर इसका टूटे ना, नहीं तो आप लोग का नुकसान ज़्यादा हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, यह पूरा काला हो चुका है जाम की वजह से गर्म होकर। तो आइए दोस्तों, इसमें हम, ये देखिए दोस्तों जाम है यह। तो इस जाम को दूर करने बदे हम आप लोग को बता रहे हैं दोस्तों, इसमें जो वायरिंग होती है दोस्तों, इसके अंदर वायरिंग होती है। वायरिंग को दोस्तों हम, ये वायरिंग जाम हो जाती है दोस्तों। ये देखिए, ये वाली पीछे वाली इसकी वायरिंग जाम हो चुकी है और यह घूम नहीं रही है दोस्तों अंदर से। तो आइए दोस्तों, हम इसे अलग कर लेते हैं, निकाल कर इस मोटर के भाग को निकाल कर अलग कर कर आप लोग को ये देखिए दोस्तों, हम इसको इस आर्मेचर बोला जाता है जो दोस्तों, सॉरी दोस्तों, ये जो होता है इसका बेलन इधर है दोस्तों, ये वाला, और हम सॉरी दोस्तों, इस इस भाग को जो है अंदर का जो बाइंडिंग वाला भाग है इसे हम अलग कर लिए दोस्तों। तो इसे अलग कर लिए ताकि यह वायरिंग जो जाम है दोस्तों, वायरिंग ही अक्सर जाम हो जाती है, उसी के कारण यह पंखा धीरे धीरे रनिंग करता है, फिर उसके बाद कुछ समय बाद कुछ तेज़ चलता है, फिर बीच में रुक जाता है। तो और इस कारण से आप लोग का कूलर मोटर जाम हो जाता है दोस्तों, बहुत परेशान करता है हवा देने में और कम हवा देता है। और इसी तरह आप लोग भी इसे ठीक कर सकते हैं जैसे हम आप लोग को इस वीडियो में बता रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसे हम वायरिंग को निकाल निकालते नहीं है दोस्तों, इसमें हम इसे सेट कर कर, अरे सॉरी दोस्तों, इसमें हम ग्रीस व्रीस लगा कर, मेरे पास ग्रीस है, ये देखिए दोस्तों, ये ग्रीस है, और इस ग्रीस को हम इसमें हल्का सा लिपट कर और इस वाले भी वायरिंग में लगाकर और जो जाम है उसे दूर कर कर आप लोग को दिखाते हैं। तो आइए दोस्तों, हम ग्रीस को लगाते हैं।
दोस्तों इसमें यह बैरिंग नहीं दोस्तों, सॉरी दोस्तों, इसमें बैरिंग नहीं होती है। अक्सर एक आँख में बैरिंग भी होती है दोस्तों, तो इसमें बैरिंग नहीं होती है, इसमें ब्रूस होता है दोस्तों, ताकि यह ब्रूस की वजह से ही जाम हो जाता है, ब्रूस में इधर उधर हो जाता है दोस्तों, उसी वजह से यह जाम हो जाता है। ये बैरिंग इसमें नहीं है दोस्तों, एक आख पंखे, एक आख कूलर मोटर में बैरिंग अब आता है दोस्तों, उसमें ब्रूस नहीं रहता है। तो इसमें यह जो अंदर लगा है दोस्तों, ये ब्रूस है और अब ब्रूस की वजह से भी जाम हो जाता है दोस्तों। ये देखिए आप इसे क्या करें दोस्तों, यहाँ पर हल्का सा जो ग्रीस है दोस्तों उसको लगाकर अंदर की ओर कर दे और यह कुछ ढीला हो जाएगा। आइए दोस्तों हम ग्रीस लगाकर, ये देखिए दोस्तों हम ग्रीस हाथ में लगा लिए हैं और इसमें हम हल्का सा लगा रहे हैं, यहाँ पे कुछ लगा कर इसे छोड़ दे रहे हैं। और इस वाले भाग जो है पीछे जो ब्रूस लगा है इसमें वायरिंग में हम ग्रीस को लगा दे रहे हैं दोस्तों, ताकि यह जो जाम है वह ढीला चले। तो हम इस बैरिंग में ब्रूस को, सॉरी दोस्तों बैरिंग नहीं ब्रूस है, ब्रूस में ग्रीस को लगा दिए। ये देखिए दोस्तों आप भी इसी तरह अच्छी तरह लगा लीजिए और लगाने के बाद हम आप लोग को सेट कर कर दिखाते हैं। और आपका जो जाम चल रहा है पंखा, अरे सॉरी दोस्तों कूलर मोटर, वह बिल्कुल अच्छी तरह से सही हो जा सकता है। तो आइए दोस्तों हम इसे, ये देखिए दोस्तों जो ग्रीस लगाने पर हाथ से जाम जो इससे पहले चल रहा था, आप देखिए कितना ढीला यह चल रहा है बेलन इसका। ये देखिए दोस्तों, आइए दोस्तों हम इसे आप लोग को कस कर सेट कर कर दिखाते हैं और चला कर। ये देखिए दोस्तों हम इस बॉडी को वेंडिंग जो किया है उसमें सेट कर दिए और दोस्तों इसको भी हम ऊपर से सेट कर दे इसमें और सेट कर कर आप लोग को चला कर दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों हम जैसे इसे खोले थे उसी तरह से हम कस कर आप लोग को दिखा रहे हैं। तो आइए दोस्तों हम इसे कस लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हम इसे पूरा सेट कर लिए। और देखिए दोस्तों यह जो है ये नट है जो चारों, आप लोग इसे मीडियम में कसें या तो एकदम टाइट ना कस दे कि ये जो यह होता है दोस्तों ये जाम हो जाए। इसको हल्का ढीला रहने देंगे ताकि यह जाम ना हो और आपका फैन और कूलर मोटर दोस्तों बहुत ही बढ़िया चलेगा और जो जाम का प्रॉब्लम है वो आपका ठीक हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों जो हाथ से घुमाने पर जाम था वह बिल्कुल ढीला हो गया है, बहुत ही अच्छी तरह आप चल रहा है। आइए दोस्तों हम इसे आप लोग को चेक कर कर दिखाते हैं और चला कर।
जो आप लोग का जाम था वो प्रॉब्लम यह ख़त्म हो गया है दोस्तों। आइए दोस्तों, हम इसे आप लोग को चला कर दिखाते हैं। इस वायर को हम इस सर्किट में खोस लिए फाइव पिन सर्किट में, और इसका स्विच हम ऑन कर कर आप लोग को चला कर दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, यह बिल्कुल फ्री चल रहा है, इसे ना घुमाना है ना कुछ करना है। जाम की प्रॉब्लम इसकी सॉल्व हो चुकी है, यह बिल्कुल सही हो गया है और यह चलने लगा। आइए दोस्तों, हम इसमें कुछ लगाकर और उसके बाद चलाकर आप लोग को दिखा दें कि आप लोग भी देख लें कि यह चल रहा है। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास यह टेप का है, इसे हम इसमें बांध कर आप लोग को उसके बाद चला कर दिखाते हैं ताकि आप लोग को भी लगे कि यह चल रहा है। हम कोई फेक वीडियो नहीं बनाते हैं दोस्तों, जो बनाते हैं रियल की वीडियो बनाते हैं, नहीं तो वरना हम बनाते ही नहीं है। ये देखिए दोस्तों, आप लोग को हम चला कर दिखा रहे हैं। यहाँ से ये देखिए दोस्तों, हम ऑन कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, यह बिल्कुल फ्री चल रहा है। अगर आप लोग को मेरा यह कूलर मोटर का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक करें और साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी वीडियो डालूं सबसे पहले आप सभी तक पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो लेकर अगली वीडियो में।